हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने चैनल में। और आज का इस सेशन बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, ये सेशन होने वाला है जो ये अरिहंत का जो बुक है Computer Awareness. तो हम लोग इसको कवर करेंगे चैप्टर वाइज और ये MCQ के फॉर्मेट में रहेगा। ये इसका सारा डिटेल हम लोग नहीं करेंगे और ये JSSC को ध्यान में रख के बनाया जा रहा है। ट्वेंटी क्वेश्चन आपको डायरेक्ट computer से पूछे जाएंगे और इसके अलावा अन्य भी जहाँ पे आपका Computer Awareness पूछा जाता है उसके लिए सेशन बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आप किसी भी एग्जाम जहाँ पे आपको Computer Awareness से पूछा जाएगा उसके लिए महत्वपूर्ण होगा। तो चलिए इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये पसंद आएगा और हम लोग इसको चैप्टर वाइज सारे MCQ को कवर करेंगे। तो देख लेते हैं पहले चैप्टर में क्या है और ये देख लीजिए इसमें क्या क्या है। थ्योरी भी दिया गया है लेकिन हम लोग इसको कवर नहीं करेंगे क्योंकि बहुत ही ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो डायरेक्ट हम लोग उसको MCQ पे देखिए Question Bank दिया है विथ ईच चैप्टर, प्रत्येक चैप्टर का MCQ हम लोग करेंगे। और चैप्टर वाइज पास्ट ईयर का क्वेश्चन भी दिया गया है, फिर Practice Set है। तो पहले हम लोग चैप्टर वाइज सारे कंप्लीट कर लेंगे, उसके बाद ये Practice Set कवर करेंगे। तो देख लीजिए इसमें पहला चैप्टर जो है आपका वो है आपका Introduction to Computer. तो हम लोग आज इसका MCQ करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसमें। और जिनको पढ़ना होगा वो, वो ये PDF ऑलरेडी टेलीग्राम पर शेयर कर दिया गया है, वो पढ़ सकते हैं उसे। तो देखिए Question Bank में जो चलिए और इसको जूम कर लेता हूँ। तो पहला क्वेश्चन जो है आपका वो है the word computer has been derived from which of the following language. तो जो आपका ये शब्द है, ये वर्ड है computer, वो किस लैंग्वेज से डिराइव हुआ है? तो ध्यान रखिएगा ये लैटिन शब्द है। कौन सा शब्द है? लैटिन। लैटिन वर्ड से ये डिराइव हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका input output and processing devices group together represent. तो अगर इनपुट डिवाइस हो गया, आउटपुट डिवाइस हो गया और प्रोसेसिंग, ये तीनों को अगर हम लोग ग्रुप कर देंगे तो उसको क्या बोलेंगे हम लोग? तो ध्यान रखिएगा उसको पूरे को computer सिस्टम बोलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका which of the following is the correct order of the four major function of the computer. अब जो computer के द्वारा फंक्शन परफॉर्म किया जाता है उसका करेक्ट ऑर्डर बताना है। तो इसका देखिए करेक्ट सीक्वेंस जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका, पहले इनपुट देंगे, फिर प्रोसेस होगा, फिर आउटपुट आएगा, देन स्टोरेज होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगे बढ़ने से मैं, आप लोग बिल्कुल कमेंट करके बताइएगा ये सेशन आपको कैसा लगा, तभी मैं इसको आगे और कंटिन्यू करूँगा सारे चैप्टर को कि ये आपको हेल्पफुल है कि नहीं है, क्या है, बिल्कुल आप लोग बताइएगा। और सेशन अगर पसंद आया तो लाइक करना ना भूलें, बिल्कुल लाइक कर लीजिए और इसको चैनल को चाहे तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, कोई ज़बरदस्ती नहीं है, लेकिन आपको लगता है इससे बेनिफिट होने वाला है तो बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिए। वन क्लिक करना है आपको और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। चलिए ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, सीधे हम लोग आते हैं क्वेश्चन पे। तो देखिए, collecting the data and converting into information. कुछ ज़्यादा हिंदी इंग्लिश का कोई इशू नहीं, आपको हिंदी ऐसा भी समझ में नहीं आया computer में तो बेहतर होगा आपको इंग्लिश में ही पढ़िए, जहाँ पर लगेगा तो मैं बता दूंगा। तो देखिए क्या बोल रहा है, collecting the data, data collect करना एंड कन्वर्टिंग इनटू इन्फॉर्मेशन, उसको इन्फॉर्मेशन में कन्वर्ट करना, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, उस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलेंगे, तो उसको हम लोग बोलेंगे, उसको बोलेंगे ही प्रोसेसिंग, ठीक है। फिर नेक्स्ट है आपका computer can not perform, computer क्या नहीं कर सकता है, क्या नहीं कर सकता है, तो देखिए इनपुट है, आउटपुट है, थिंकिंग है, प्रोसेसिंग है। तो देखिए सारा कुछ तो कर सकता है, input output processing, but computer कभी भी ह्यूमन की तरह थिंक नहीं कर सकता, तो थिंकिंग नहीं होगा। वो अलग बात है कि अभी एआई कुछ कुछ चीज़ों में आ गया है, लेकिन इन जनरल क्या होता है कि computer थिंक नहीं कर सकता है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसमें क्या बोल रहा है, computer can not perform which of the following function. तो बहुत सारे फंक्शन दिए गए हैं, पूछा गया कौन सा ये नहीं परफॉर्म करेगा, तो कौन सा नहीं कियागा, तो देखिए एडिशन कर सकता है, सब्सट्रैक्शन कर सकता है, डिवीजन कर सकता है, लेकिन बेक अ केक ये computer नहीं कर सकता है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका part number description and number of parts ordered are example. अगर सेशन आपको स्लो लग रहा हो तो आप जाके सेटिंग्स स्पीड बढ़ा सकते हैं, क्योंकि मैं इसी तरह आगे बताऊंगा ताकि जिनको थोड़ा समझने में आसानी हो। देखिए और यहाँ पे क्वेश्चन दिया भी गया है, तो आईबीपीएस क्लर्क 2013 में क्वेश्चन पूछा गया है। तो इस तरह आप देख सकते हैं कि डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम में क्वेश्चन ये सब पूछे गए हैं, तो काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है ये। और ख़ास करके ये JSSC जो दो ट्वेंटी क्वेश्चन जो आपको पूछने वाले हैं वो बहुत ही इससे आपको revise करने में आसानी होगा और बहुत ही मतलब होगा कि बहुत सारे क्वेश्चन आपको इससे डायरेक्ट मिल जाएंगे। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा part number description and number of parts order are example. तो ये क्या बोलते हैं इसको, तो ध्यान रखिएगा, इसको बोलते हैं प्रोसेसिंग। नेक्स्ट है आपका बेनिफिट ऑफ computer. Computer का बेनिफिट क्या है, सिंपल सा है। तो देखिए very fast and can store a huge amount of data.
बिल्कुल सही है। Provide accurate output either input is correct और नॉट, नहीं नहीं ये तो गलत हो जाना चाहिए। जब इनपुट हम लोग करेक्ट इनकरेक्ट देंगे तो कैसे आउटपुट करेक्ट आएगा। थिंक अबाउट द प्रोसेसिंग, तो ये भी गलत हो जाएगा। तो इसका सही जवाब जो हो जाएगा आपका, ध्यान रखिएगा, very fast can store huge amount of data. अब नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, बिल्कुल हम लोग एक एक Chapterwise करेंगे। बहुत ही देखिए ये क्वेश्चन देखिए पीओ का क्वेश्चन है, इसलिए पीओ 2015 में पूछा है। क्वेश्चन क्या है, कलेक्शन ऑफ अनप्रोसेस्ड आइटम, तो उसको क्या बोलेंगे हम लोग, तो उसको हम लोग बोलेंगे डेटा। नेक्स्ट है आपका, which among the following cycle consist of an input processing output and storage as its constituents. ये भी क्वेश्चन आईबीपीएस क्लर्क मेंस में पूछा है सत्रह में। इसका करेक्ट आंसर देखिए क्या हो जाएगा, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका डेटा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, इसमें अराउंड आपका सेवेंटी प्लस क्वेश्चन है, तो बिल्कुल सेशन को पूरा देखिए और ऐसे ही Chapterwise दूंगा ताकि आपको ज़्यादा टाइम भी ना लगे और आपको समझने में भी आसानी हो। बड़ा सेशन करने से क्या होता है कि बोर हो जाते हैं हम लोग देखते देखते। तो इलेवन नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पे देखिए फिल इन द ब्लैंक्स है और बोल रहा है कि is data that has been organised and presented in a meaningful fashion. तो ऐसा डेटा जो ऑर्गेनाइज होने के बाद प्रेजेंट करता है मीनिंगफुल, मीनिंगफुल फैशन, मतलब कुछ मीनिंगफुल उससे निकलता है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ध्यान रखिए उसको इंफॉर्मेशन बोलते हैं। नेक्स्ट है आपका डेटा और information use to run the computer. वैसे डेटा और इंफॉर्मेशन को जो computer को रन करने में काम आए उसको क्या बोलते हैं, तो देखिए क्लर्क 2013 में पूछा गया है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका, अ, यहाँ पे हार्डवेयर दिया गया है, डेटा और information to run the computer, तो हार्डवेयर नहीं होगा, सीपीयू नहीं होगा, पेरिफेरल सॉफ्टवेयर भी नहीं होगा, तो ये यहाँ पे आंसर हो जाएगा आपका नन ऑफ दीज। नेक्स्ट है क्वेश्चन आपका, the step taken, steps and sorry the steps and task needed to process data such as responses to question और क्लिकिंग एन आइकन और कॉल, तो उसको क्या बोलेंगे हम लोग, देखिए क्या बोल रहा है, the steps and task needed to process data, ठीक है, तो उससे क्या होगा, such as responses to question और क्लिकिंग एन आइकन, तो क्लिक करेंगे तो क्या होगा, तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका, वैसे आ, क्या बोलेंगे उसको, इंस्ट्रक्शन। नेक्स्ट है आपका द अर्लीस्ट कैलकुलेटिंग डिवाइसेस, कौन सा है सबसे पहला कैलकुलेटिंग डिवाइस, कैलकुलेटर है, अबेकस है, डिफरेंस इंजन है या एनालिटिकल इंजन है, क्या हो जाएगा सोचिए, तो ये हो जाएगा देखिए अर्लीस्ट कैलकुलेटिंग डिवाइस अबेकस था। अबेकस आप लोग को याद होगा, इस टाइप से कुछ रहता है, इसमें राउंड राउंड ऐसे लगा हुआ, उसी के थ्रू काउंटिंग होता था। बच्चों का एक टॉय भी आता कुछ इस टाइप का, तो सब उस टाइप का था कुछ, ध्यान रखिएगा कि अर्लीस्ट कैलकुलेटिंग डिवाइस क्या है, तो अबेकस है। फिर नेक्स्ट है आपका अबेकस कैन परफॉर्म, तो अबेकस क्या कर सकता है, देखिए तो अबेकस क्या कर सकता है बताइए, एडिशन कर सकता है, सब्सट्रैक्शन कर सकता है, क्या कर सकता है? तो देखिए ये है ना, बोथ कर सकता है। बोथ मतलब कि एडिशन भी कर सकता है और सब्सट्रैक्शन भी कर सकता है। नेक्स्ट है आपका मल्टीप्लिकेशन नहीं करता था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन था, तो क्वेश्चन नंबर हम लोग सिक्सटीन देख लेते हैं। तो इसमें थोड़ा, हाँ अब ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको दिख रहा होगा डिस्प्ले पे अच्छे से, आपके डिस्प्ले पे। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है the Napier technology used for calculation called. जो नेपियर टेक्नोलॉजी करके जो हम यूज करके जो कैलकुलेशन यूज करते थे उसको क्या बोलते हैं? तो उसको हम लोग बोलते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थोड़ा डिफरेंट है, उसको बोलते हैं रेबडोलोजिया। ध्यान रखिएगा, थोड़ा अलग टाइप का नाम है। और ये नेपियर टेक्नोलॉजी क्या है, चाहे तो आप उसको गूगल कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका Pascaline, Pascaline is also known as, तो क्या होता है ये पास्कलाइन? तो देख लीजिए, उसको हम लोग बोलते हैं एडिंग मशीन बोलते हैं। नेक्स्ट है आपका punched card. Punched card were first introduce, पहली बार कहाँ इंट्रोड्यूस हुआ पंच कार्ड? तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका जैकर्ड में पंच कार्ड का यूज हुआ था। नेक्स्ट है आपका which of the following is known as the father of computer. One of the most important and famous question, simple सा है, उम्मीद करता हूँ आप सभी को पता होगा ये क्वेश्चन, कि थोड़ा बहुत computer तो आप लोग सभी पढ़े ही होंगे। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा आपका चार्ल्स बेबेज। फिर आपका एनालिटिकल इंजन किसके द्वारा डेवलप किया गया था, बताइए, सोचिए। तो ये किया गया था और नहीं कोई बल्कि चार्ल्स बेबेज के द्वारा। नेक्स्ट है आपका the analytical engine developed during first generation of computer used, क्या किया था एज ए मेमोरी यूनिट। तो एनालिटिकल इंजन में मेमोरी के तौर पे किसको यूज किया गया था? और ये आरबीआई ग्रेड बी जो कि काफी स्टैंडर्ड एग्जाम होता है उसमें पूछा गया 2012 में। तो देखिए आपको यहाँ पे प्रीवियस ईयर भी क्वेश्चन हो रहा है और चैप्टर वाइज भी revision हो रहा है, तो बहुत ही मेरे हिसाब से तो बहुत अच्छा सेशन होने वाला ही है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा काउंटर व्हील्स। काउंटर व्हील्स को as a memory unit use किया गया था। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 22, इसमें देख लेते हैं क्या है, tabulating machine was first electromechanical machine developed by. तो ये जो टेबुलेटिंग मशीन जो था फर्स्ट इलेक्ट्रोमेटिकल, इलेक्ट्रोमैकेनिकल मशीन था, वो किसके द्वारा डेवलप किया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका हरमन हॉलरिथ के द्वारा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, who design the first electronic computer ENIAC. Important question है, बहुत सारे एग्जाम में मैंने खुद देखा है इसको। तो इसका सही जवाब हो जाएगा, एक सेकंड मार्क हाईलाइटर ले लेता हूँ, उससे पहले इसको इरेज करना होगा। हम्म। तो इसका देखिए, इसका सही जवाब हो जाएगा आपका Presper Eckert and John W Mauchly. ध्यान रखिएगा, प्रेस्पर और जॉन, इस तरीके से याद रखिए आप, प्रेस्पर और जॉन। ई का इकार्ट है तो ई कार्ट जो अभी उससे भी याद कर सकते हैं। तो आप कुछ भी किसी तरह से याद कर लीजिए कि पहला जो फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक computer एनियाक बनाया गया था तो किसके द्वारा डिजाइन किया गया था, तो प्रेस्पर एंड जॉन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the first computer which provide storage, वैसा पहला computer जिसमें कुछ स्टोर करने की क्षमता थी। देखिए ये S S C C P O 2012 में पूछा गया है, तो इसमें जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ईडी सैक। ईडी सैक हो जाएगा जो पहला computer था वो स्टोरेज प्रोवाइड किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, name the first, sorry name the first general purpose electronic computer. तो जनरल पर्पस के लिए कौन सा था पहला computer, तो इसका सही जवाब हो जाएगा यूनिवैक। और ये क्वेश्चन आपको पूछा गया है I B P S P O 2012 में, तो काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है। अब है आपका क्वेश्चन नंबर 26। तो देखिए इसमें क्या है, computer size was very large in, कौन से जनरेशन में, यहाँ पे जनरेशन दिया गया है जिसमें computer का साइज, मतलब मेमोरी का नहीं, उसका मेमोरी का नहीं, ओवरऑल computer का साइज बहुत बड़ा था। तो इसका सही जवाब हो जाएगा वो फर्स्ट जनरेशन में। फर्स्ट जनरेशन का computer वो एक आपका जैसे अभी स्टोरेज हॉल रहता है, वैक्यूम ट्यूब का यूज हुआ था उसमें फर्स्ट जनरेशन में, तो एक बहुत बड़ा, जैसे आजकल मैरिज हॉल या कुछ उस तरह से आप समझ लीजिए, बहुत बड़ा जो स्टोरेज हॉल ग्रेन स्टोर करने के लिए रहता है, उस तरीके से कुछ इस तरह उसमें बहुत सारे ऐसे चैम्बर बने हुए थे। तो वो काफ़ी ही बड़ा है। आप चाहे तो इसको आप फर्स्ट जनरेशन computer या वैक्यूम ट्यूब करके आप सर्च कीजिएगा, गूगल पे इमेज आ जाएगा, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, first generation computer based on, देखिए आ ही गया क्वेश्चन, तो सीधा इसमें वैक्यूम ट्यूब हो जाएगा, सोचने वाली कुछ बात ही नहीं है इसमें। और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 28, इसमें क्या पूछ रहा है आपसे, computer built before the first generation computer was, मतलब पहले पहले फर्स्ट जनरेशन से पहले वाले computer को हम लोग क्या बोलते थे, तो इसका सही जवाब होगा क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रोमैकेनिकल computer.
नेक्स्ट है आपका फर्स्ट जनरेशन computer यूज, कौन सा लैंग्वेज यूज किया गया था पहले, जो फर्स्ट पहला जनरेशन में जो computer था उसमें कौन सा था? मशीन लैंग्वेज था, असेंबली था कि दोनों था, हाई लेवल था, ये आपको बताना है। सोचिए तो ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये भी प्रश्न देखिए एस बी आई क्लर्क में आया और अन्य एग्जाम में बहुत सारे में पूछा गया है। तो मशीन लेवल लैंग्वेज था फर्स्ट जनरेशन computer में, मशीन लैंग्वेज का यूज किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका जो आईबीपीएस क्लर्क 2012 में पूछा गया है। क्वेश्चन है speed of first generation computer was, speed कितना था? तो ध्यान रखिएगा इसका स्पीड था माइक्रो सेकंड फर्स्ट जनरेशन का। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, इसमें पूछा गया है the period of the second generation computer, time period. तो इसमें आपको थर्टी वन का हो जाएगा उन्नीस सौ छप्पन से तिरसठ के बीच में, जो फर्स्ट ये जनरेशन का, थर्ड जनरेशन का जो टाइम सॉरी सेकंड जनरेशन का जो टाइम पीरियड है, सेकंड यहाँ पे सेकंड जनरेशन का टाइम पीरियड है उन्नीस सौ छप्पन से तिरसठ, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन आपका time sharing because possible in किसमें, टाइम शेयरिंग किसमें पॉसिबल हुआ था, कौन से जनरेशन में? और ये एस बी आई पी ओ दो हज़ार ग्यारह में पूछा गया है, तो ध्यान रखिएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका सही जवाब होगा सेकंड जनरेशन। नेक्स्ट है integrated chips IC were started to be use from which generation, मतलब कहने का मतलब आईसी जो है इंटीग्रेटेड चिप है किस जनरेशन computer में यूज होने लगा था। जैसे पहले हम वैक्यूम ट्यूब था तो आईसी किसमें था, और ये आईबीपीएस पीओ सोलह में जैसा कि आप देख पा रहे होंगे पूछा गया है, तो इसका सही जवाब होगा आईसी कब हुआ था, थर्ड जनरेशन में। ये बेसिक क्वेश्चन है और इससे आपका किसी भी एग्जाम मतलब कॉम्पिटिटिव कोई भी एग्जाम रहे जहाँ पे आपको computer पूछा जाता है, आपका एक प्रश्न तो आपका श्योर हंड्रेड परसेंट रहेगा जनरेशन से या लैंग्वेज से, कौन सा लैंग्वेज था उस समय।
कोई भी एग्जाम रहे जहाँ पे पूछा जाता है एक प्रश्न तो आपका श्योर हंड्रेड परसेंट रहेगा जनरेशन से या लैंग्वेज से कौन सा लैंग्वेज था उस समय।
तो तैंतीस का हम लोग देख थर्ड जनरेशन में थर्ड जनरेशन में आईसी का यूज हुआ है, आप लोग याद रखिएगा इसको।
तैतीस का हम लोग देख जनरेशन में आईसी का यूज हुआ है, आप लोग याद रखिएगा इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका chip is a common nickname
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका chip is a common nickname for,
chip जो बोलते हैं कि चिप लगा हुआ है इसका कॉमन नेम है।
chip जो बोलते हैं चिप लगा हुआ है तो किसका कॉमन नेम है, चिप का मतलब क्या हुआ, ये आईबीपीएस क्लर्क चौदह में भी पूछा और पंद्रह में भी पूछा। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका इंटीग्रेटेड सर्किट, यानी आईसी को ही हम लोग चिप बोलते हैं। नेक्स्ट है आपका third generation computer were made with, third generation computer था वो किससे बना हुआ था, तो ध्यान रखिएगा इसका सही जवाब हो जाएगा ये बना हुआ था इंटीग्रेटेड सर्किट से, जिसमें इंटीग्रेटेड मतलब आईसी यानी कि चिप चिप लगा हुआ था। यहाँ पे हो गया क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव। अब हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स।
ठीक है, और ये ध्यान रखिएगा Introduction to computer chapter है, आगे हम लोग एक एक करके कंप्लीट करने वाले हैं। तो आप लोग बिल्कुल चैनल पे बने रहिए, सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कर, कर सकते हैं आप लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें है इंटीग्रेटेड सर्किट यानी कि आईसी और chips use in computer are made with. जो हम लोग आईसी या चिप यूज करते हैं वो किससे बना हुआ रहता है? कॉपर से, एल्युमिनियम से, गोल्ड से, सिलिकॉन से, सिल्वर से, बताइए, सोचिए। तो इसका सही जवाब होगा सिलिकॉन, यानी कि एक तरह से सेमीकंडक्टर डिवाइस से बना हुआ रहता है, सेमीकंडक्टर मटेरियल से बना हुआ था। ये तो खुद एक सेमीकंडक्टर डिवाइस है, तो सिलिकॉन से बना हुआ रहता है, ध्यान रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, A complete electronic circuit with transistor and other electronic component on a small silicon chip is called. क्या कहते हैं? एक इलेक्ट्रॉनिक सर्किट है जिस पर transistor and other electronic component लगा हुआ है ऑन ए स्मॉल चिप पे। एक छोटा सा चिप पे बहुत सारे मतलब एक सर्किट है और विथ उसमें ट्रांजिस्टर है और अदर इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट लगा हुआ है। और ये देखिए कितना स्टैंडर्ड एग्जाम में पूछा, आरबीआई ग्रेड बी 2012 में पूछा गया है। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा आपका, इसी को हम लोग बोलेंगे इंटीग्रेटेड सर्किट यानी कि आईसी। नेक्स्ट है आपका PCR considered fourth generation and contain. PC को कंसीडर किया जाता है फोर्थ जनरेशन एंड कंटेन क्या होता है इसमें? तो इसका सही जवाब हो जाएगा कि इसमें जो यूज होता है वो माइक्रो प्रोसेसर का यूज हुआ था। नेक्स्ट है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एग्जाम्पल है, बहुत चर्चा में आजकल एआई, जो चैट जीपीटी वगैरह या बहुत कुछ देख रहे हैं, न्यूज़ रीडर, बहुत कुछ है। तो ये जो है आर्टिफिशियल एग्जाम्पल है किस चीज़ का, कौन से जनरेशन का? तो इसका सही जवाब हो जाएगा फिफ्थ जनरेशन computer का। नेक्स्ट है आपका first computer of India is, आपको ये पता होना चाहिए, एग्जाम में आए या नहीं आए, बट एटलीस्ट ये तो पता होना चाहिए आपको। तो इसका सही जवाब हो जाएगा सिद्धार्था। इंडिया का जो पहला computer था उसका नाम क्या था? तो सिद्धार्था था। नेक्स्ट क्वेश्चन है computer basic architecture was develop by. तो बेसिक आर्किटेक्चर जो डेवलप किया गया था किनके द्वारा किया गया था computer का? तो वो जो किया गया था आपका, वो किया गया था John von Neumann man. John von Neumann man के द्वारा किया गया था आर्किटेक्चर डिजाइन। नेक्स्ट है आपका who develop the integrated chip. IC जो था या यस आईसी जो था वो किनके द्वारा डेवलप किया गया था? तो ध्यान रखिएगा ये किया गया था जे एस किल्बी के द्वारा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, इसमें पूछा गया आपसे in latest generation computer the instruction are executed. जो अभी लेटेस्ट जनरेशन computer उसमें जो इंस्ट्रक्शन हम लोग देते हैं वो किस तरीके से एग्जीक्यूट करता है, ध्यान रखिएगा। तो वो करता है पैरेलली भी करता है और सिक्वेंशियली भी करता है, यानी कि आंसर हो जाएगा both one and two. Next है क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, इसमें क्या बोल रहा है, micro computer hardware consist of three basic categories of physical equipment. तो क्या क्या होता है जो माइक्रो computer हार्डवेयर होता है उसमें बेसिक कंपोनेंट मतलब कौन कौन सा होता है फिजिकल इक्विपमेंट। तो इसमें आपका होता है सिस्टम यूनिट होता है, इनपुट आउटपुट होता है और मेमोरी होता है। बिना इसके तो काम ही नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following options correctly express the meaning of the term PC. जो हम लोग शॉर्ट में बोलते हैं पीसी यानी पर्सनल computer, ये 2012 आईबीपीएस पीओ में पूछा गया क्वेश्चन है। तो उसके बारे में कौन सा स्टेटमेंट सही है? चलिए चार स्टेटमेंट यहाँ पे दिख, एक सेकंड, हाँ अब उम्मीद करता हूँ आपको दिख रहा होगा अच्छे से पूरा क्वेश्चन। तो इसका देखिए, इसमें जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका personal computer widely available individual worker with which they can access information from layer system and increase their personal productivity. तो ये हो जाएगा आपका पीसी का करेक्ट मतलब। नेक्स्ट है आपका which of the following is a small micro processor based on computer design to be used by one person at a time. और ये क्वेश्चन पूछा गया एसबीआई क्लर्क 2014 में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका पर्सनल computer. नेक्स्ट है आपका टैबलेट पीसी जो टाइप ऑफ, जो देखिए ये क्वेश्चन अभी हाल फिलहाल में किसी पीसीएस में पूछा गया और प्लस रेलवे में भी पूछा गया। इंपॉर्टेंट है कि टैबलेट पीसी किस तरह का होता है। आई थिंक ये बीपीएससी के किसी एग्जाम में पूछा गया था या फिर पटना हाई कोर्ट में, किसी में भी ये क्वेश्चन अभी रिसेंट में पूछा गया है। आप लोगों को अगर याद है तो बताइए। तो इसका सही जवाब देखिए हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका माइक्रो computer. टैबलेट जो है वो क्या है, एक तरह का माइक्रो computer है। नेक्स्ट है आपका computer that are portable and convenient to use for the user who travel are known as. देखिए क्या बोल रहा है, computer that portable, ऐसा पोर्टेबल और कन्वीनियंट है यूजर ना उसको मतलब कहीं भी लेके हम लोग चल सकते हैं उसको, जो कि आजकल बहुत ही कॉमन चीज़ है वो। तो अब पीसी क्या था कि डेस्कटॉप क्या था, हम लोग एक जगह रखकर यूज कर सकते थे, लेकर नहीं चल सकते थे। बट ये वैसा computer जो हम लोग पोर्टेबल है और कहीं भी लेकर चल सकते हैं यूज के लिए।
तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका लैपटॉप। सिंपल सा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, desktop and personal computer are also known as, तो उसको क्या बोलेंगे हम लोग? डेस्कटॉप और पर्सनल computer को क्या बोलते हैं, अन्य नाम उसका क्या है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका माइक्रो computer. नेक्स्ट है आपका, which of the following uses hand hand handheld operating system, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका एपीडीए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 51, तो देख लेते हैं 51 में क्या है। तो 51 में आपसे पूछा गया है palmtop computer is also known as, जो पामटॉप computer होता है उसको क्या बोलते हैं, उसका अन्य नाम क्या है? तो उसका अन्य नाम है हैंडहेल्ड computer, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है आपका a central computer that hold collection of data and program for many PC, मतलब एक ऐसा computer जो सेंट्रली मतलब होल्ड करता है बहुत सारे computer के लिए कलेक्शन ऑफ डेटा और program, work station and other computer is, तो उसको वैसा मतलब एक computer सेंटर में हो गया, बहुत सारे computer के लिए डेटा होल्ड कर रहा है, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे बताइए, सोचिए। तो उसको हम लोग बोलेंगे सर्वर, ध्यान रखिएगा, एज ए सर्वर वो काम करेगा। नेक्स्ट है which computer is used for, which computer use for computer aided design, मतलब कैड के लिए, कैड कैलकुलेशन ये जनरली सिविल वाले या आर्किटेक्चर वाले यूज करते हैं, तो कैड के लिए यानी computer एडेड डिजाइन के लिए कौन सा computer यूज करते हैं वो अपने कैलकुलेशन के लिए, तो ध्यान रखिएगा वो करते हैं मिनी computer का यूज। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following generally costlier, महंगा कौन है? और ये क्लर्क 2012, आईबीपीएस क्लर्क 15 दोनों एग्जाम में आया है। तो ऑप्शन है आपका server, notebook computer, personal computer, laptop computer और मेन फ्रेम। तो बोल रहा है कि सबसे ज़्यादा महंगा कौन सा होगा, तो ये मेन फ्रेम यूज होगा, जनरली ये लार्ज स्केल पे यूज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका the user generally applies to access main frame और सुपर, क्या अप्लाई करता है मेन फ्रेम और सुपर computer यूज करने के लिए? तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका नोड, ध्यान रखिएगा नोड का यूज किया जाता है। नेक्स्ट है these are specially design computer, these are specially design computer that perform complex calculation extremely rapidly. वो ऐसा computer जो बहुत सारे कम, आ, क्या करता है, परफॉर्म करता है कॉम्प्लेक्स, मतलब बहुत कॉम्प्लेक्स हार्ड कैलकुलेशन को बहुत ही फास्ट करता है, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे? तो उसको हम लोग बोलेंगे सुपर computer. और आप लोग बताइए इंडिया का पहला सुपर computer कौन है और करंट में भी सबसे फास्टेस्ट सुपर computer इंडिया का और वर्ल्ड का कौन सा है, क्योंकि ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। तो थोड़ा सर्च कीजिए आप लोग भी, आगे आने वाले सेशन में मैं सारे को कवर करूंगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 57 देख लेते हैं। इसमें क्या बोल रहा है, Fill in the blanks है यहाँ पे, अब बोल रहा है कि large and expensive computer capable of performing scientific and business application. तो ऐसे जो साइंटिफिक और बिजनेस एप्लीकेशन के लिए कौन सा computer यूज होता है वो पूछा जा रहा है आपका। तो इसका सही जवाब होगा आपका सुपर computer. नेक्स्ट है आपका first super computer develop in India. देखिए क्वेश्चन ही आ गया कि पहला कौन सा था, बताइए, सोचिए। मैं आंसर बताने से रुकता हूँ, आप लोग थोड़ा दिमाग पे जोर डालिए। तो इसका सही जवाब होगा आपका परम। चलिए ये तो क्वेश्चन मिल गया। आप बताइए अभी लेटेस्ट में सबसे पावरफुल सुपर computer कौन सा है इंडिया का, और वर्ल्ड का भी बताइए कि दुनिया में सबसे ज़्यादा अभी हाल फिलहाल ही चर्चा में था। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 59 देख लेते हैं। Pratyush is a fastest super computer in the world, क्या है, कौन से नंबर का है? पहला तो आपका परम हो गया, अब बताइए प्रत्यूष कौन से नंबर का है, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ। तो फर्स्ट तो हो नहीं सकता है, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा फोर्थ। फोर्थ फास्टेस्ट computer है इन द वर्ल्ड, दुनिया में, ये ध्यान रखिएगा। अब है क्वेश्चन नंबर 60, इसमें पूछा गया आपसे Pratyush super computer is dedicated for, किसके लिए बना है ये, किस चीज़ के लिए डेडिकेटेड है? तो ध्यान रखिएगा ये है वेदर फोरकास्टिंग के लिए, जो हम लोग मौसम का पूर्वानुमान देख लेते हैं कि आज कितनी धूप होगी या टेम्परेचर है, वर्षा होने वाली है या नहीं है, प्रेसिपिटेशन क्या है, तो इस सब किसके द्वारा कार्य किया जाता है, तो ये प्रत्यूष जो सुपर computer है उसके द्वारा ये परफॉर्म किया जाता है। देख लीजिए, नाम याद रखिएगा प्रत्यूष। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपका 61, इसमें पूछा गया आपसे which of the following is is the India first multi petaflops super computer. बताना है इंडिया का पहला मल्टी प्लेटा पेटाफ्लॉप सुपर computer के बारे में। तो इसका सही जवाब हो जाएगा, क्या होगा सोचिए, तो ये इसका सही जवाब होगा आपका प्रत्यूष। नेक्स्ट है analogue computer works on the supply of, किस तरह से वर्क करता है एनालॉग computer, तो इसका सही जवाब हो जाएगा continuous electric pulses. Next question है आपका seismograph is an example of, seismograph किस चीज़ का एग्जांपल है? एनालॉग computer है, डिजिटल computer है, हाइब्रिड computer है, या ऑल ऑफ the above है, क्या है बताइए, सोचिए। तो ये जो है ना वो है आपका एनालॉग computer का एग्जांपल है। नेक्स्ट है आपका this computer work by calculating the binary digit. वो ऐसा computer जो बाइनरी डिजिट कैलकुलेट करके काम करता है उसको क्या बोलते हैं हम लोग, तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका डिजिटल, डिजिटल computer बोलते हैं उसको। नेक्स्ट है आपका choose the odd one out, odd one out use करना है और ये क्वेश्चन पूछा गया है बीपीएस क्लर्क 2011 में, तो इसका सही जवाब होगा यहाँ पे छाटना है ऑड वन आउट, तो ये हो जाएगा डिजिटल computer. नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 66, पूछा हुआ क्वेश्चन है एसबीआई क्लर्क 2013 में। तो इसमें जो आपका क्वेश्चन है, a hybrid computer is an one having the combined properties of, तो क्या है हाइब्रिड computer, कंबाइंड प्रॉपर्टीज क्या क्या है, तो देख लीजिए इसमें। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका जो हाइब्रिड computer है सुपर एंड मिनी computer का कॉम्बिनेशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of, which type of computer are used in hospitals like ECG and dialysis, तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका हाइब्रिड। ईसीजी और डायलिसिस में कौन सा computer यूज होता है, तो हाइब्रिड computer ही यूज होता है। और हाइब्रिड क्या था, तो देख लीजिए सुपर मिनी computer का कॉम्बिनेशन है। तो देखिए हर एक क्वेश्चन आने वाले से जुड़ा हुआ है थोड़ा, तो आपको पूरा सेशन देखना होगा तभी आप बेहतर कर पाएंगे एग्जाम में। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 68 number, general purpose computer are used for, क्या यूज होता है जनरल पर्पस, पर्पस computer का, तो इसका सही जवाब हो जाएगा, देख लीजिए, क्रिएटिंग अ स्मॉल डेटाबेस बिल्कुल सही है, परफॉर्म कैलकुलेशन सही है, अकाउंटिंग का काम करता है, तो इसका सही जवाब होगा ऑल ऑफ द अबव, सारे काम मतलब किया जाता है इससे। नेक्स्ट है which is not the example of special purpose computer, which is not the example of special purpose computer, तो इसका सही जवाब हो जाएगा वर्ड प्रोसेसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 69 हो गया। अब उसके बाद हम लोग कर लेते हैं 70। कुछ ही क्वेश्चन है तो आप लोग पेशेंस रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट सारे प्रश्न हैं। तो इसमें देख लीजिए क्वेश्चन है which type of computer is used in atomic sorry automatic aircraft landing. जो ऑटो, ऑटो जो लैंडिंग है एयरक्राफ्ट का ऑटोमेटिक होता है, तो उसमें कौन सा computer यूज होता है? General computer, super computer, special purpose computer, micro computer, सोचिए कौन सा हो सकता है। तो देखिए स्पेशल काम है तो स्पेशल पर्पस computer यूज होगा। फिर है which of the following is the smallest and fastest computer imitating brain working, तो कौन सा हो जाएगा? तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका क्वांटम computer. नेक्स्ट है आपका question, in which of the following computer are used In which of the following computer are used, क्या बोलना चाह रहा है, in which of the following computer are used, banking, education, office. अच्छा, computer कहाँ यूज होता है ये पूछ रहा है, तो ये तो सारे जगह होता है, तो ऑल ऑफ द, ये हो जाएगा, ऑल ऑफ दिस हो जाएगा, मतलब कि एजुकेशन में होता है, बैंकिंग में होता ही, ऑफिस में होता ही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। It is, uh, it is the science that attempt to produce machines that display the same type of intelligence that human do. तो इसको क्या बोलेंगे, तो इसको बोलेंगे हम लोग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जो कि अभी काफ़ी महत्वपूर्ण है और काफ़ी चर्चा में है। कुछ अच्छे इम्पैक्ट भी हैं इसके, कुछ बैड भी इम्पैक्ट हैं, तो ध्यान रखिएगा। एआई के बारे में क्वेश्चन आ सकता है। क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन का, which of the following deals with the design, construction, operation and use of robot. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा रोबोटिक्स। तो ये जो चैप्टर था आपको इंट्रोडक्शन, वो आपका कंप्लीट हो गया और इसका PDF ऑलरेडी टेलीग्राम पे दिया गया है, आप चाहे तो वहाँ जाके देख सकते हैं। और ये जो है आगे हम लोग नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे, chapter number two computer architecture. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से और आपके नॉलेज भी इन्हेंस होगा इसको पढ़ने के बाद। तो चलिए नेक्स्ट चैप्टर में मिलते हैं और सारे MCQ को सॉल्व करेंगे हम लोग इसी तरह। और अब बस स्पीड बढ़ा लीजिए अगर स्लो लग रहा है तो 1.5, अगर बाद में देख रहे हैं आप तो डाउनलोड करके देख रहे हैं 1.5 कर लीजिए और दो बार तीन बार सुन, सुनते जाइए, सारे क्वेश्चन आपको यहीं याद होता जाएगा। तो बताइए computer का सेक्शन कैसा लगा आप लोग के द्वारा, और भी ऐसे महत्वपूर्ण सेशन मैं लेकर आऊँगा। झारखंड का चल ही रहा है और साथ में और भी बहुत सेशन मैं लेकर आऊँगा, साइंस का भी लेकर आऊँगा। आप लोग क्या लगता है बताइए कमेंट करके। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए।